आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दिया हुआ है कि D2 क्या है, दो और length of the perpendicular drawn from foci, एक फोकस है एस डैश, दूसरा फोकस है एस, ठीक है, ellipse का x square y square plus y square b square equal to one to the tangent at any point P of the to the ellipse. Then अपने को S dash P upon S P का इन दोनों का रेशियो बता देना है, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये देखिए, ये मेरा कुछ इस तरह से ये जो ellipse है वो क्या है, x square by a square plus y square by b square equal to one, ठीक है। ये ellipse कैसे जाएगा, ये कुछ इसका सेंटर ओरिजिन पे होगा, कुछ ऐसे जा रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये मेरा ओरिजिन है, इस पे पॉइंट पी पे क्या है, यहाँ से मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में मान लेता हूँ पॉइंट पी, उस पर एक tangent है, तो कुछ वो tangent जो जाएगी कुछ ऐसे जाएगी, ठीक है। इस पे जो होगा इसको एस डैश मान लेता हूँ फोकस, और ये एस मान लेता हूँ, ठीक है। सो एक तो यहाँ से मेरे पास क्या हो गया, अब इन्होंने बोला है कि D1 और D2 length of the perpendicular from, जो D1 है वो लेंथ है एस डैश से, जो D2 है वो एस से है, ठीक है। सो यहाँ पे इस पर परपेंडिकुलर अगर मैं ड्रॉ करता हूँ तो ये कुछ परपेंडिकुलर ऐसे बनेगा, 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ठीक है। और यहाँ से इससे एस से जो परपेंडिकुलर जाएगा वो कुछ ऐसा जाएगा, ये 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, ठीक है। और ellipse की क्या प्रॉपर्टी होती है कि यहाँ पे इस एक ellipse पे कोई एक फिक्स पॉइंट, वेरिएबल पॉइंट से दो फिक्स पॉइंट्स के बीच की जो डिस्टेंस का सम होता है वो कांस्टेंट होता है। In case of ellipse S dash P plus S P, ठीक है, ये जो डिस्टेंस है इनकी डिस्टेंस क्या होती है, टू ए, यानी कांस्टेंट होती है ये डिस्टेंस जो भी है, ठीक है। अब देखिए अगर मैं यहाँ से ये वाली जो एस डैश से जो डिस्टेंस है वो है मेरी डी वन और इससे है डी टू, ठीक है, एस से जो डिस्टेंस है वो डी टू है। ये दो पॉइंट है, ये इसके जो ये मान लेता हूँ ए पॉइंट और बी पॉइंट, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पे अगर मैं बात करूँ so in triangle A S dash P and दूसरा ट्रायंगल है बी एस पी, ठीक है। इन दोनों ट्रायंगल्स में क्या देख सकता हूँ मैं, यहाँ पे जो एंगल ए है इक्वल टू एंगल जो बी है इक्वल टू क्या है, 90 डिग्री है, ठीक है। So by right angle और right angle rule Triangle A S dash P and triangle B S P are similar, ठीक है। ये राइट एंगल ट्रायंगल रूल से क्या दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, हेंस इनकी जो साइड्स का रेशियो है वो क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। हेंस यहाँ पे क्या आएगा, ये देखिए, ये मेरे पास एस पी जो डिस्टेंस है अपॉन ये आएगा डी टू, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल में, दूसरे ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल की बात हो गई। अब इस ट्रायंगल में जो ये डिस्टेंस हाइपोटेनस जो होगा S dash P upon base, S dash P upon base मेरा क्या है डी डी वन, ठीक है। हेंस यहाँ पे इन्होंने रेशियो क्या किसका पूछा था, S dash P upon S P का। So S dash P upon S P जो हो गया मेरे पास यहाँ से हो गया D one upon D two, ठीक है। सो हेंस ये मेरे पास क्या आ जाएगा, इनका ये रेशियो आ जाएगा और ये मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।